क्या IRFC में पिछला जो क्वार्टर गया है उस समय म्यूचुअल फंड्स ने एक बहुत बड़ी खरीदारी की है? और अगर बात करूं स्पेसिफिकली जून के महीने की, तो क्या निवेश कह लीजिए म्यूचुअल फंड हाउसेस ने बहुत ही ज़्यादा IRFC में निवेश किया है जब स्टॉक बहुत बड़ी गिरावट लगभग साढ़े उन्नीस उन्नीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था? ये सवाल दोस्तों एक बहुत ही अच्छा मुझे मिला मेरे comment सेक्शन में। मुझे लगा इस स्टॉक के ऊपर थोड़ी बात करनी चाहिए क्योंकि ऊपरी स्तरों निचली स्तरों से थोड़ा सा आप कह लीजिए ऊपर जाते हुए जो एक बीस रुपये का रेजिस्टेंस था उसे तोड़ के स्टॉक ऊपर ट्रेड कर रहा है और निवेशक बहुत ज़्यादा उत्साहित हैं इस स्टॉक में बात करने के लिए, क्योंकि ये ऐसा स्टॉक है बहुत सारी क्वेरीज आती हैं और पिछले काफ़ी 20-25 दिन से मैंने इसके ऊपर वीडियो नहीं बनाया, तो मुझे लगा कि हाँ इसमें एक बार और एड्रेस करना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amitabh Mishra और आज बात करने वाला हूं IRFC के ऊपर। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कह लीजिए जो जून क्वार्टर में खरीदारी हुई है म्यूचुअल फंड की उनकी। तो चलिए चलते हैं। <clears throat> देखिए, अगर आप देखेंगे इस चार्ट में सबसे पहले UTI UTI S and P B S E regular growth है ये, लेकिन ये दोस्तों इंडेक्स फंड है। निप्पॉन इंडिया का भी अगर आप देखेंगे तो ये इंडेक्स फंड है। और फिर आता है अगर आप नीचे थोड़ा जाएंगे तो मीरा एसेट का 150 ETF आएगा, यानी कि जो भी खरीदारी की गई है, चाहे वो 5.43% सबसे पहले जो UTI ने की हो, और इस पे जो सबसे ज़्यादा आप कह सकते हैं बड़ी खरीदारी जो जिन्होंने की है वो है दोस्तों मीरा एसेट का Nifty mid cap 150 ETF, ETF पे खर्चा किया गया है। <clears throat> तो देखिए ये जो खरीदारी है ये फंड हाउसेस को करनी ही पड़ती है दोस्तों। क्यों? क्योंकि उनके पास पैसे आते हैं, उनको हर एक मंथ पे जो Investment है वो कहीं ना कहीं करनी पड़ती है। और फंड तो दोस्तों ऐसे हैं कि चाहे वो इंडेक्स फंड के थ्रू हो या ETF में हो, निवेश करना ही पड़ता है। और जब आप एक बकेट खरीदते हो तो उसके अंदर जो भी स्टॉक्स हैं वो रहते ही हैं। और अब बाजार जब इतना ज़्यादा गिरा हुआ हो तो इंडेक्स फंड की जो कह लीजिए खरीदारी की एग्रेसिवनेस है वो काफ़ी हद तक बढ़ जाती है। और उसी कारण हमें जो IRFC में ये विटनेस करना पड़ रहा है कि एक बड़ी खरीदारी हो रही है दोस्तों। बाकी कि कोई आप कह लीजिए ऐसे एक्टिव फंड हाउसेस में निवेश कर रहे हैं फॉर लॉन्ग टर्म, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। ये मिथ अपने दिमाग से निकाल लें दोस्तों। ये खरीदारी जो फंड हाउसेस ने की है ये थ्रू इंडेक्स फंड या थ्रू ETF की है। कोई भी डायरेक्ट फंड कह लीजिए स्टॉक स्पेसिफिक खरीदारी किसी भी फंड हाउस द्वारा फिलहाल नहीं की गई है दोस्तों। और मुझे लगता है जब तक OFS नहीं आ जाता तब तक होने वाली भी नहीं है दोस्तों। इसीलिए मैं बार-बार एक ही चीज़ कह रहा हूँ कि IRFC के लिए अगर आप निवेश करने की सोच रहे हैं, प्लीज़ लॉन्ग टर्म के लिए सोचें। पिछले क्वार्टर आप देखेंगे अब तक का हाईएस्ट क्वार्टर रिजल्ट इन्होंने प्रॉफिट उन्होंने पेश किया लगभग 6000 करोड़ का। क्या इसके कारण स्टॉक भागा? बिल्कुल नहीं भागा दोस्तों, बल्कि आप देखेंगे तो पिछले क्वार्टर के रिजल्ट से अभी तक स्टॉक बड़ी गिरावट दिखा चुका है।
जबकि ये एक ऐसा स्टॉक है स्टेडी कह लीजिए आप, कंसिस्टेंट रिटर्न कह लीजिए, अच्छे रिजल्ट देता है, अच्छे कैश फ्लोज रखता है। अब आप कहेंगे हाई डेट है, तो दोस्तों एक फाइनेंस कह लीजिए प्रोजेक्ट को ये फाइनेंस करते हैं तो हाई डेट इसमें रहेगा ही। कंपनी की मैनेजमेंट ने कहा है कि भाई हमारा जो लक्ष्य है अब अब ये है कि ऐसे कोई भी प्रोजेक्ट्स जिसमें रेलवे रिलेट करती हो, जैसे आप कह लीजिए आप आजकल सुन रहे होंगे कि जो पोर्ट्स है वो बहुत ज़्यादा डेवलप हो रहे हैं इंडिया में और वहाँ तक रेलवे ट्रैक्स लेके जा रहे हैं। तो कम मैनेजमेंट का ये कहना है कि हम ये भी एक्सप्लोर कर रहे हैं कि ऐसी कोई भी जगह जहाँ रेलवे रिलेट बस करती हो वहाँ पे अपनी फाइनेंसिंग हम बढ़ाएंगे। सेम ऐसा ही कुछ आरवीएनएल ने कहा था कि अब हम नॉन रेलवे कह लीजिए फंड, नॉन रेलवे प्रोजेक्ट्स को, इंफ्रा प्रोजेक्ट्स को भी हम फंड करने वाले हैं, क्योंकि लोगों को ऐसा लग रहा है कि आने वाले समय रेलवे की बजाय जो इंडिया का इंफ्रास्ट्रक्चर है वहाँ पे निवेश थोड़ा बढ़ सकता है। और यही कारण है कि आईआरएफसी का भी ये मानना है कि भाई हम जो है ना, हम क्या करेंगे, हम जो भी जगह हो जहाँ रेलवे खाली जाता हो, ट्रैक्स वहाँ जाते हो, वहाँ पे हम कह लीजिए प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस करेंगे। और ये वो कर सकते हैं दोस्तों, ये इनके लीगल राइट्स के अंडर आता है। तो ये हो गई आईआरएफसी के ऊपर। कोई भी गाइस खरीदारी की अगर आपसे बात कह रहा हो कि लगातार फंड हाउस अपना माल बढ़ा रहे हैं, इसमें बहुत बड़े निवेश कर लीजिए, प्लीज़ ऐसी अफवाहों से दूर रहें दोस्तों, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। कोई भी बड़ा इवेंट नहीं आया है, ऐसा कोई इवेंट नहीं हो रहा है जिस कारण ये स्टॉक आपको 25, 30, 40 रुपये पहुंचा दे। कोई मल्टी बैगर अभी शॉर्ट टर्म में आपको ये स्टॉक नहीं देने वाला। हाँ, गिरावट होती है, एक्यूमुलेट आराम से कीजिएगा, क्योंकि एक हाई डिविडेंड पेइंग स्टॉक है। यदि आपके पास डिविडेंड पेइंग स्टॉक नहीं है तो ये एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। डिस्क्लोजर के रूप में मैं बता दूं, मेरी या मेरी फैमिली में किसी की इस स्टॉक में निवेश हो सकता है और गिरावट, हर एक अच्छी गिरावट में मैं इसे धीरे धीरे एक्यूमुलेट करता हूँ। कोई भी लमसम Investment से इस स्टॉक से मैं अभी बच रहा हूँ दोस्तों, और मेरी इसमें खरीदारी बहुत कम है, मैंने कोई बहुत बड़ा पोर्टफोलियो का हिस्सा भी इसमें नहीं दिया हुआ है। और आईआरएफसी के ऊपर लोगों को अगर ये डाउट है कि ये स्टॉक और क्या कितना गिरेगा या कितना भागेगा, प्लीज़ अभी कोई कुछ नहीं कह सकता दोस्तों। बाजार से लिक्विडिटी गायब है, तो ये बात की तो बहुत ज़्यादा पुख्ता मैं कहूँगा, ये फॉर श्योर हूँ मैं कि स्टॉक कोई बहुत ज़्यादा रिटर्न या एक बड़ी रैली बिल्कुल भी नहीं करने वाला। ये इसी तरह कंसोलिडेट करेगा, निवेशकों को थकाएगा, परेशान करेगा। ये स्टॉक में जब तक ओएफएस नहीं आता ये स्टॉक बड़ी गिरावट भी नहीं दिखाएगा। तो यदि आप आने वाले 6-8 महीने एक साल तक अगर स्टॉक को रोक के रख सकते हैं, इसमें जूझ सकते हैं, तो ही इसमें बड़ा निवेश कीजिएगा। अगर आपको लगता है कि भाई हाँ इसमें मैं निवेश कर देता हूँ, it will give me a good return, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। मैंने आपसे पहले कहा था, इससे पहले भी थोड़ी देर पहले, कि जब लास्ट क्वार्टर में ऑल टाइम हाई इन्होंने रिजल्ट कह लीजिए प्रॉफिट बुक किया इन्होंने 6000 करोड़ के लगभग का, तब ये स्टॉक नहीं भागा, तो अब क्या भागेगा। हाँ, कुछ खराबी आती है, कुछ खराब क्वार्टर के रिजल्ट्स आते हैं, जैसे ये क्वार्टर देखना होगा कि रिजल्ट कैसे आते हैं, खराब आते हैं, गिरावट होगी, वो समय होगा इसे एक्यूमुलेट करने का दोस्तों।
फिर कहूँगा लम सम Investment से प्लीज़ स्टॉक से बचिएगा और IRFC के लिए वो निवेशक ही निवेश करें जिनके पास पेशेंस हो। ये अभी ग्रोथ बिल्कुल नहीं दिखाने वाला दोस्तों स्टॉक। हाँ, बीच में कोई थोड़ी पॉजिटिव न्यूज़ आ जाए, कुछ ख़राब न्यूज़ आ जाए, निगेटिव छोटी बहुत, तो उससे गिरावट या तेज़ी हो सकती है और वो आप Trading के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, ना कि निवेश के लिए। Investment एक लॉन्ग टर्म होराइजन है दोस्तों, विजन है, उस विजन को पकड़ के रखिए। कंपनी में अगर भरोसा है, कंपनी के लॉन्ग टर्म अगर आप कह सकते हैं कि हाँ भाई ये भरोसेमंद कंपनी है, तो ही निवेश करें। IRFC bond के थ्रू भी अभी कह लीजिए फंड रेज करने वाली है, तो ये तमाम चीज़ें चल रही हैं दोस्तों, लेकिन इससे कोई ऐसी कोई ट्रिगर वाली बात अभी ऐसी नहीं हुई है जो आपके सामने एकदम डिटेल एनालिसिस लेके आऊँ कि हाँ भाई कुछ बहुत बड़ा हो गया है। तो IRFC में चल रही कोई भी अफवाह से प्लीज़ दूर रहें। लॉन्ग टर्म का ये स्टॉक है, बहुत थकाएगा। OFS जब तक नहीं आ जाता तब तक कोई भी बड़ी गिरावट भी स्टॉक में नहीं देखने को मिलेगी। इसीलिए या तो कंसोलिडेशन या साइडवेज के लिए स्टॉक में आने वाले लंबे समय तक के लिए तैयार रहें। तो यदि आपको मेरी ये छोटी सी एनालिसिस पसंद आई हो, प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पहली बार आए हैं सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ तक जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।